नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त Rajendra Sanodiya. देखिए दोस्तों, हम मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान mp gk पढ़ रहे हैं और mp gk की इस श्रृंखला में दोस्तों हम सॉल्व कर रहे हैं mp forest guard, jail प्रहरी और क्षेत्र रक्षक का जो एग्जाम 2017 में हुआ था दोस्तों, उसके ओल्ड क्वेश्चन पेपर को। ठीक है, और ओल्ड क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने से हमको क्या फायदा हो रहा है कि हमें ये फायदा हो रहा है दोस्तों कि हमें ये पता चल रहा है कि क्वेश्चन किस प्रकार के आते हैं, ठीक है, और क्वेश्चन कौन-कौन से टॉपिक से आते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ दोस्तों हम क्वेश्चन से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है उन सभी को वहां पर डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज की क्लास। और बहुत सारे स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं सर, पूछते हैं कि सर आप कहाँ से हो। ठीक है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूं दोस्तों, मध्य प्रदेश का लखनऊ कहा जाता है सिवनी को, और मैं मध्य प्रदेश के सिवनी जिले का ही रहने वाला हूँ। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, जहांगीर महल कहाँ स्थित है? ठीक, मैंने मध्य प्रदेश के महल टॉपिक वाइज आपको पूरा पढ़ा चुका हूं दोस्तों। ठीक है, तो यदि आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पर प्लेलिस्ट में आपको टॉपिक वाइज mp gk सब देखने को मिलेगा। ठीक, तो जहांगीर महल कहाँ पर स्थित है? तो जहांगीर महल दोस्तों ओरछा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? ओरछा में स्थित है। और ओरछा कौन से जिले में आता है? ओरछा निवाड़ी जिले में आता है। पहले टीकमगढ़ में आता था, लेकिन टीकमगढ़ से जब क्या हुआ, निवाड़ी अलग हो गया एक अक्टूबर दो हज़ार अठारह को। ठीक है, तो क्या हुआ है, ओरछा अब निवाड़ी जिले में आने लगा है। ठीक है, तो याद रखना जहांगीर महल कहां पर स्थित है? ओरछा में स्थित है। देखिए दोस्तों, जहांगीर महल जो है इसका निर्माण 1518 में ओरछा में, किसमें? ओरछा में दोस्तों वीर सिंह बुंदेला ने करवाया था। किसने करवाया था? वीर सिंह बुंदेला ने दोस्तों ओरछा में 1518 में जहांगीर महल का निर्माण करवाया था। और किसके लिए करवाया था दोस्तों? तो जहांगीर के लिए करवाया था। ठीक है, जहांगीर का दूसरा नाम क्या था? सलीम। क्या नाम था जहांगीर का दूसरा नाम? सलीम। ठीक है, और ओरछा जो है दोस्तों याद रखना, ओरछा जो है निवाड़ी जिले में आता है। ठीक है, निवाड़ी जो है दोस्तों टीकमगढ़ से अलग होकर जिला बना है। ठीक है, निवाड़ी जिला जो है टीकमगढ़ जिले से अलग हुआ एक अक्टूबर 2018 को। ठीक है, और मध्य प्रदेश का बावनवां जिला बना। कौन सा जिला? मध्य प्रदेश का बावनवां जिला बना। और जो निवाड़ी जिला है दोस्तों उसके अंतर्गत ओरछा, निवाड़ी और पृथ्वीपुर, कौन कौन सी? ओरछा, निवाड़ी और पृथ्वीपुर तीन तहसील आती है। ठीक है, याद रखना। इसके अलावा दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है आपको कि जनसंख्या और क्षेत्रफल के आधार पर वर्तमान समय में 2011 की जनगणना के अनुसार तो दोस्तों हरदा और दतिया थे, लेकिन वर्तमान में दोस्तों यदि हम बात करें तो जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों के आधार पर दोस्तों मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला पूछा जाए तो याद रखना कौन सा है, ये निवाड़ी ही है। ठीक है, और ओरछा आपको पता है दोस्तों बेतवा नदी के किनारे स्थित है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्त मोहम्मद खान क्या थे? ठीक है, दोस्त मोहम्मद खान ईरानी थे, तुर्की थे, अफगान थे या मोरक्कन थे? ठीक है, तो याद रखना दोस्तों दोस्त मोहम्मद खान कौन थे? अफगानी थे। तो ठीक है, क्यों? क्योंकि इनका जन्म दोस्तों अफगानिस्तान में हुआ था, ये अफगानिस्तान से भारत आए थे।
दोस्त मोहम्मद खान के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ ये है दोस्तों कि याद रखना क्या हुआ जब औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। किसकी मृत्यु? मुगल साम्राज्य, मुगल सम्राट औरंगजेब जो है दोस्तों, ठीक है, उसकी मृत्यु हो जाती है तो क्या होता है, मुगल साम्राज्य का पतन होने लगता है, ठीक है। तो उस समय क्या होता है, जो दोस्त मोहम्मद खान रहता है वो औरंगजेब का सेनापति रहता है, ठीक है। तो उसके बाद क्या करता है दोस्तों, दोस्त मोहम्मद खान भोपाल में भोपाल रियासत की नींव रख देता है। कौन? दोस्त मोहम्मद खान, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, भोपाल रियासत की नींव किसने रखा था? दोस्त मोहम्मद खान ने रखा था, ठीक है। अब क्या होता है दोस्तों, भोपाल रियासत की प्रारंभिक राजधानी किसको बनाया जाता है? इस्लाम नगर को बनाते हैं। कौन? दोस्त मोहम्मद खान, ठीक है। लेकिन बाद में क्या हो जाती है, भोपाल हो जाती है। मतलब दोस्तों इस्लाम नगर में क्या था उस समय, जो रायसेन, सीहोर, मतलब भोपाल के आस पास का जो जिला है, आस साइड के जो जगह है दोस्तों, वो सब किस में आती थी? इस्लाम नगर में आती थी, ठीक है। और दोस्त मोहम्मद खान का जन्म कहाँ पर हुआ था? अफगानिस्तान में हुआ था, इसलिए ये कौन है? अफगानी है। ढाई सीढ़ी मस्जिद भोपाल में स्थित है दोस्तों, जिसका निर्माण दोस्त मोहम्मद खान ने करवाया था। आपको बता देना चाहता हूं मैं कि ढाई सीढ़ी मस्जिद जो है दोस्तों मध्य प्रदेश की सबसे छोटी मस्जिद है। कौन सी मस्जिद? ढाई सीढ़ी मस्जिद भोपाल में है और दोस्त मोहम्मद खान ने इसका निर्माण करवाया था। ताजुल मस्जिद के बारे में याद रखना दोस्तों, ये मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जिद है, भोपाल में स्थित है और इसका निर्माण शाहजहां बेगम ने करवाया था। किसने करवाया था? शाहजहां बेगम ने करवाया था। अगर आपसे कभी पूछ ले दोस्तों कि भोपाल की प्रथम शासिका, महिला शासिका कौन थी भोपाल की, तो याद रखना कुदसिया बेगम। कौन? कुदसिया बेगम भोपाल की प्रथम महिला शासिका थी। सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंदू सरवटे किस खेल से जुड़े हुए हैं? ठीक है, चंदू सरवटे किस खेल से जुड़े हुए हैं या चंदू सरवटे का संबंध किस खेल से है, ऐसा भी पूछा सकता है। तो याद रखना चंदू सरवटे का संबंध है दोस्तों क्रिकेट से। किससे है? चंदू सरवटे का संबंध क्रिकेट से है। और मध्य प्रदेश के जितने भी प्रमुख क्रिकेट खिलाड़ी दोस्तों, उनके नाम आपको क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, ठीक है। चंदू सरवटे, नरेंद्र हिरवानी, अमय खुरासिया, अशोक जगदाले, नरेंद्र मेनन, जेपी यादव या जयप्रकाश यादव, नमन ओझा, ईश्वर पांडे, आवेश खान, मुश्ताक अली, मोहनीश मिश्रा, ऋषिकेश कानितकर, वेंकटेश अय्यर, राहुल द्रविड़, मुश्ताक अली और अमिताभ विजयवर्गीय। ये अमिताभ विजयवर्गीय वाला एमपीपीएससी में पूछा गया था, ठीक है। चलिए इसके अलावा दोस्तों ये हो गए आपके पुरुष खिलाड़ी। और महिला खिलाड़ी की बात करें दोस्तों तो संध्या अग्रवाल का नाम बहुत अच्छे से याद रखना। और हाल ही में दोस्तों पूजा वस्त्रकार, ठीक है, पूजा वस्त्रकार बहुत इंपॉर्टेंट नाम है दोस्तों, याद रखना, ठीक है। संध्या अग्रवाल, पूजा वस्त्रकार, संध्या जैन, राजेश्वरी ढोलकिया, बिंदेश्वरी गोयल, श्वेता मिश्रा और कीर्ति पटेल। ये पूजा वस्त्रकार तो अभी दोस्तों मध्य प्र-, ए, ए, मतलब इंडिया की जो महिला क्रिकेट टीम है उसमें अभी खेलती हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ को मध्य प्रदेश से कब अलग कर दिया गया था, मतलब मध्य प्रदेश का विभाजन कब हुआ? तो सीधा है पता है आपको, 1 नवंबर 2000 को दोस्तों मध्य प्रदेश का क्या हुआ था, विभाजन हुआ था और मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हो गया था, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों मध्य प्रदेश का गठन कब हुआ था, आपको पता है 1 नवंबर 1956 को हुआ था। प्रथम मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल बने थे, ठीक है। उस समय मध्य प्रदेश में 43 जिले थे और 9 संभाग थे। फिर मध्य प्रदेश का पुनर्गठन कब हुआ दोस्तों, तो याद रखना 1 नवंबर 2000 को, ठीक है। अब बोलोगे आप 1 नवंबर 1956 को 43 जिले थे तो 1 नवंबर 2000 को 45 जिले कैसे हो गए? भाई बीच में 1980 में क्या हुआ है, बहुत सारे परिवर्तन हुए हैं, 10 जिले इस प्रकार जिले बनते गए और जिलों की संख्या 61 हो गई, ठीक। मध्य प्रदेश का गठन में मैंने सब पढ़ा दिया हूँ, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों जब छत्तीसगढ़ अलग हो जाता है मध्य प्रदेश से 1 नवंबर 2000 को, तो मध्य प्रदेश में फिर से 45 जिले बचते हैं और 9 संभाग। पहले कितने थे? 12 संभाग रहते हैं, ठीक है। तो याद रखना 3 संभाग कहाँ चले जाते हैं? 3 संभाग छत्तीसगढ़ में चले जाते हैं और 16 जिले कहाँ चले जाते हैं? छत्तीसगढ़ में। तो 45 जिले और 9 संभाग। ये सब क्वेश्चन पूछते हैं कि मध्य प्रदेश के पुनर्गठन के समय मध्य प्रदेश में जिलों की संख्या कितनी थी? 45। मध्य प्रदेश के गठन के समय कितनी थी? 43। संभाग कितने थे? 9। ये सब पूछे जाते हैं भाई, आप, आप बिल्कुल हल्के मत लेना, है ना। और पुनर्गठन के समय मुख्यमंत्री कौन थे मध्य प्रदेश के? तो याद रखना दिग्विजय सिंह थे, ठीक है। राज्यपाल कौन थे? डॉक्टर भाई महावीर थे। मुख्य न्यायाधीश कौन थे? भवानी सिंह थे। मुख्य सचिव कौन थे? के एस शर्मा थे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश के पुनर्गठन के समय या विभाजन के समय मुख्यमंत्री कौन थे? दिग्विजय सिंह। लेकिन आपका काम ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ मुख्यमंत्री पढ़ के सीमित हो जाओ, नहीं, राज्यपाल भी आपको पढ़ना चाहिए, मुख्य न्यायाधीश भी पढ़ना चाहिए, मुख्य सचिव भी पढ़ना चाहिए। इससे क्या होता है, देखिए जब आप राज्यपाल पढ़ते हो तो फिर राज्यपाल के नाम याद करते हो, ठीक है। यदि आप एक एक नाम को दोस्तों अलग अलग जगह में पढ़ोगे ना तो आपके माइंड में छपते जाते हैं वो, ठीक है। जैसे भवानी सिंह, ठीक, अब भवानी सिंह का नाम आप पूरे मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश याद करोगे तो उस समय भले याद ना हो, ठीक है, लेकिन यदि आपको ये पता हो जाए कि भवानी सिंह भैया मध्य प्रदेश के विभाजन के समय मुख्य न्यायाधीश थे, तो ये चीज़ आपके जीवन भर याद रहती है। इसी प्रकार से दोस्तों मुख्य सचिव के एस शर्मा, के एस शर्मा तो आप पूरे जीवन भर भी याद करोगे दोस्तों, मतलब मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव, ठीक है, तो बहुत मुश्किल से याद होंगे मुख्य सचिव, मतलब ऐसा नहीं है मतलब इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, लेकिन आप याद नहीं करते। लेकिन के एस शर्मा को आपने पढ़ ली यहाँ पर कि मुख्य सचिव थे तो आपके माइंड में ये चीज़ छप जाती है। मेरा मतलब कहने का मतलब ये है कि जीवन भर याद नहीं होगा, ऐसा नहीं है, लेकिन कहने का मतलब ये है कि दोस्तों आप पढ़ते रहोगे हल्के हल्के में, लेकिन आपके दिमाग में बात छपती नहीं जब इकट्ठे पढ़ते हो पूरे नाम, ठीक है। तो एक एक नाम को आप घटनाक्रम के हिसाब से पढ़ोगे दोस्तों तो ये आपके दिमाग में छपते जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस वर्ष में मध्य प्रदेश ने विश्व वॉशिंग दिवस पर एक साथ हाथ धोने वाले सर्वाधिक लोगों का रिकॉर्ड बनाया? इस प्रकार के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ठीक है, इस प्रकार के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। और ये 2014 का क्वेश्चन है और एग्जाम 2017 में हुआ था। देखिए 2014 का, का क्वेश्चन पूछ लिया भैया उन्होंने 2017 में, ठीक, मतलब 3-4 साल के पीछे की घटना भी पूछ लेता है, ठीक है। तो याद रखना 2014 में मनाया गया था ये हाथ धोने का रिकॉर्ड, ठीक है। अब मध्य प्रदेश में जितने भी इंपॉर्टेंट वर्ष है दोस्तों आपको पता होना चाहिए। बांस वर्ष 2010 में, ठीक है, बांस 10, ठीक है, महुआ 11, ट्रैफिक 11, फिर कृषि उत्पादकता 11, मतलब महुआ ट्रैफिक और कृषि, ठीक है, महुआ ट्रैफिक और कृषि दोस्तों 2011, खमेर 2012, सूचना प्रौद्योगिकी सशक्तिकरण वर्ष 2013, मध्य प्रदेश पर्यटन वर्ष 2015 और गरीब कल्याण वर्ष दोस्तों दो बार मनाया गया है, 2016 और 2017 में भी मनाया गया है। याद रखना सारे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान पर डॉक्टर एम एन बुच ने national centre for human settlement and environment नामित एनजीओ की स्थापना की थी? ठीक है, तो इसका राइट आंसर है दोस्तों भोपाल। इस प्रकार के क्वेश्चन भी आते हैं और ये क्वेश्चन कहाँ से आया है? एनजीओ से आया है, ठीक है। इसलिए दोस्तों आपको, परंतु आपको क्या करना है दोस्तों, इस टाइप की टॉपिक में ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पता चला नहीं तो आप इसी टाइप के टॉपिक पढ़ते रहो और आप मुख्य टॉपिक को छोड़ दो। जब आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो जाए दोस्तों तो तब आप, आप इसको हल्का हल्का पढ़ सकते हो, ठीक, ऐसा मेरा मानना है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं।
किस गांव में तेजा जी का मेला लगता है? देखिए यहाँ तेता जी लिख दिया है, ठीक है, तेता जी, ठीक। तो इस प्रकार की चीज़ें आपको आएंगी एग्जाम में, तो आपको थोड़ा कॉमन सेंस का यूज करके समझना है कि तेता जी नहीं तेजा जी का मेला है, ठीक है। ये लगता है भामावत, और भामावत पड़ता है कहाँ? गुना में, ठीक है, भामावत गुना में लगता है, ठीक है। और पूरा पेपर दोस्तों इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट होता है, याद रखना, इंग्लिश टू हिंदी। इंग्लिश में भामावत लिखा है, यहाँ भामाबढ़ लिख दिया, ठीक है। तो याद रखना इस प्रकार का कॉमन सेंस भी आपको लेके चलना है। तेजा जी का मेला लगता है भामावत गुना में। ये जितने भी गांव वाले नाम हैं दोस्तों मेले वाले, मैंने सबको आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। तेजा जी का मेला भामावत गुना में लगता है। नागा जी का पोरसा गांव मुरैना में लगता है। पीर बुधान का मेला सावरा गांव शिवपुरी में लगता है। जिले का नाम कोई इंपॉर्टेंट नहीं है कि जिले का नाम भी पूछे जाए, डायरेक्ट गांव का नाम भी लिख देता है, इसलिए मैंने पूरे गांव वाले जितने भी मेले हैं सबको यहाँ पर लिख दिया हूँ। सिंगा जी का मेला पिपलिया खंडवा में लगता है और कालू जी का मेला पिपलिया खुर्द खरगोन में लगता है। अब आप सोचोगे कि खंडवा में भी पिपलिया, खरगोन में भी पिपलिया, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, खुर्द है यहाँ पर, खुर्द मतलब छोटा होता है और कला मतलब बड़ा होता है, ठीक है। कई गांव के नाम खुर्द और कला होते हैं ना, वही पिक्चर यहाँ पर भी है, ठीक है। तो ये खुर्द वाला खरगोन में है और पिपलिया बड़ा वाला खंडवा में है, ठीक है। सिंगा जी का मेला खंडवा में लगता है और कालू जी का मेला पिपलिया खुर्द खरगोन में लगता है। वहीं शहीद मेला सनावत खरगोन में लगता है। गोटमार मेला पांडुरना छिंदवाड़ा में लगता है। काना बाबा मेला सोडलपुर हरदा में लगता है और सनकुआ का मेला सेवड़ा दतिया में लगता है। सारे इंपॉर्टेंट है गाँव वाले, ठीक है, याद कर लेना। अभी दोस्तों आपको एक चीज़ याद रखना पड़ेगा कि मध्य प्रदेश के मेले कौन कौन से कितने कितने दिनों के लिए लगते हैं। तेरह दिन के लिए, पाँच दिन के लिए, चार दिन के लिए, दो दिन के लिए, पंद्रह दिन के लिए, महीने भर के लिए, इस प्रकार का एक अलग हम हम टॉपिक लेकर आएंगे, ठीक है, जब उस प्रकार का क्वेश्चन आएगा। निम्न में से कौन सा पर्यटन स्थल पचमढ़ी में नहीं पाया जाता? पचमढ़ी में पाया जाता है, उपरोक्त में से कोई नहीं, ये तो गलत हो गया। पांडव गुफा पाई जाती है, ठीक है, रजत प्रपात भी पाया जाता है, उपरोक्त दोनों इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए भाई, अब पचमढ़ी की बात करते हैं दोस्तों, तो पचमढ़ी होशंगाबाद जिले में आता है। इसकी खोज कैप्टन जे फोरसोथ ने की थी, ठीक है। पचमढ़ी को सतपुड़ा की रानी भी कहते हैं और मध्य प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी भी सतपुड़े को पचमढ़ी को कहा जाता है, ठीक। ये सिंपल फैक्ट है, कैप्टन जे फोरसोथ आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, पचमढ़ी में जो पर्यटन स्थल पहला चीज तो धूपगढ़ याद रखना दोस्तों, तेरह सौ पचास मीटर इसकी हाइट है, ठीक है, मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है। पांडव गुफा है, जटाशंकर गुफा भी है, डचेस जलप्रपात, रजत जलप्रपात, अप्सरा जलप्रपात और बी फाल जलप्रपात, ये चार जलप्रपात कहाँ पर है? पचमढ़ी में है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान तो आपको पता ही होगा। प्रियदर्शनी पॉइंट मतलब दोस्तों सनसेट पॉइंट, क्या प्रियदर्शनी पॉइंट मतलब सनसेट पॉइंट दोस्तों, जहाँ से सूर्यास्त का समय जो अपन देखते हैं ना नजारा, वही है, ठीक है। राजेंद्र गिरी भी स्थित है दोस्तों। राजेंद्र गिरी क्या हुआ, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो भारत के राष्ट्रपति थे दोस्तों, तो वो यहाँ पर आए थे घूमने के लिए, तो उनके लिए दोस्तों एक भवन बनाया गया था, रविशंकर भवन। तो रविशंकर भवन भी कहाँ कहाँ पर स्थित है? पचमढ़ी में स्थित है। हांडी खो भी स्थित है, ठीक है, और चौरागढ़ और नंदीगढ़ ये सब कहाँ पर स्थित है? पचमढ़ी होशंगाबाद में स्थित है, ठीक है। चलिए, और प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व भी पचमढ़ी को उन्नीस सौ निन्यानवे में बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन से संगठन ने Madhya Pradesh citizen access to responsive service के लिए भारत के साथ पैंतीस मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो आंसर है वर्ल्ड बैंक। मतलब दोस्तों करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है ये। किसका क्वेश्चन है? करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। करंट अफेयर्स बहुत अच्छे से पढ़ना, ठीक है, मध्य प्रदेश का। निम्नलिखित में से कौन सा औषधि पौधा मध्य प्रदेश में उपलब्ध है? तो अश्वगंधा भी है दोस्तों, और आपका कौन सा है? बेल, बेल भी है, ठीक है। तो उपरोक्त दोनों इसका आंसर हो जाएगा। बेल भी औषधि पौधा होता है।
मैं एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों कि सारे पौधे औषधीय रूप से महत्वपूर्ण होते हैं। इस दुनिया में जितनी भी वन और वनस्पति पाई जाती है सभी का किसी न किसी रूप में औषधीय महत्व होता है, लेकिन हमें पता नहीं होता है, ठीक है। इसलिए कुछ इंपॉर्टेंट नाम ऐसे होते हैं दोस्तों जो आपको थोड़ा थोड़ा माइंड में लेके चलना है। अश्वगंधा, ठीक, तुलसी, कालमेघ, सफ़ेद मूसली, गिलोय, भृंगराज, भृंगराज को ऐसे लिखते हैं, ठीक है, भृंगराज, ठीक, भृंगराज ये बाल आल झड़ते हैं उसके काम आता है, ठीक है। अर्जुन, अर्जुन को देसी भाषा में कौआ भी कहते हैं, क्या कहते हैं, कौआ कहते हैं, कौआ की छाल, ठीक, कौ अर्जुन की छाल, ठीक है। इसके अलावा सर्पगंधा और ब्राह्मी, तो कि इस प्रकार की जो जड़ी बूटी पाई जाती है या औषधीय पौधे पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में मिल देखने को मिलते हैं। जड़ी बूटी केंद्र याद रखना दोस्तों पचमढ़ी में स्थित है, होशंगाबाद में। संजीवनी संस्थान कहाँ पर स्थित है पूछे आपसे, तो वैसे संजीवनी संस्थान तो मध्य प्रदेश में बहुत सारे जगह, बाईस जगह में लगभग लगभग स्थित है, लेकिन मुख्यालय पूछ ले तो याद रखना भोपाल में है, ठीक है। और टिश्यू कल्चर प्रयोगशाला भी याद रखना दोस्तों कहाँ पर है, बैतूल में स्थित है, ठीक है। तो ये है दोस्तों mp gk के इंपॉर्टेंट दस क्वेश्चन। आशा करता हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा, ठीक है। यदि पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करना, ठीक है। और इसकी पीडीएफ लिंक मिलेगी दोस्तों SANODIYA91 पे, कहाँ पर मिलेगी, SANODIYA91 पे, ठीक है। अभी मैं पीडीएफ नहीं दे रहा हूँ, ठीक, पीडीएफ इकट्ठी डालता हूँ मैं, चार पांच इकट्ठा हो जाती है जब, ठीक है, इकट्ठी आपको पीडीएफ SANODIYA91 टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।